हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel online study Bazar पे। गाइस, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं UP Board 10th class का सामाजिक विज्ञान का question paper 2019 का। आज के वीडियो में हम इस पूरे पेपर को सोल्व करेंगे और आप लोगों को इसके आंसर भी बताएंगे। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग पेपर के बारे में देख लीजिएगा थोड़ा कुछ। पेपर जो है आपका UP Board 10th class का पेपर है 2019 का, और Social science सामाजिक विज्ञान का आपका पेपर है। पेपर का जो सेट है वो है 825 बी आर, यूपी के मुरादाबाद मंडल का पेपर है ये, ठीक है। और पेपर का जो पूर्णांक है वो है आपका 70 नंबर का। सामाजिक विज्ञान का पेपर जो है आपका दो खंडों में विभाजित आता है, खंड क और खंड ख में, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप नीचे। और पेपर का जो आपको टाइम मिलेगा वो मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट आपको पेपर पढ़ना है और तीन घंटे में आपको कॉपी लिखनी है अपनी, ठीक है। तो चलिएगा हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लेफ्ट हैंड पे इन्होंने कुछ निर्देश दिए हैं, तो आप लोगों को ये पढ़ लेने हैं। उसके बाद में यहाँ से आपका पेपर स्टार्ट है खंड कैसे। आपका पहला क्वेश्चन है, कूका आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? ठीक है, कूका आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? ऑप्शन क्या है संत गुरु राम सिंह, ऑप्शन क्या है लाला हरदयाल, ऑप्शन क्या है सरदार भगत सिंह, ऑप्शन क्या है बाल गंगाधर तिलक। कूका आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन क्या है संत गुरु राम सिंह। संत गुरु राम सिंह ने कूका आंदोलन प्रारंभ किया था। उसके बाद देखिएगा दूसरा क्वेश्चन, गुट निरपेक्ष आंदोलन का प्रथम शिखर सम्मेलन हुआ था। ऑप्शन क्या है नई दिल्ली, ऑप्शन क्या है बेलग्रेड, ऑप्शन क्या है कोलंबो, ऑप्शन क्या है डरबन। गुट निरपेक्ष आंदोलन का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन क्या है बेलग्रेड। बेलग्रेड में गुट निरपेक्ष आंदोलन का प्रथम शिखर सम्मेलन हुआ था। और बेलग्रेड जो है वो है सर्बिया की कैपिटल है, ठीक है। सर्बिया यूरोप के अंदर एक देश है छोटा सा, तो उसकी कैपिटल क्या है? बेलग्रेड। उसके बाद देखिएगा तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? ऑप्शन क्या है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन क्या है महात्मा गांधी, ऑप्शन क्या है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन क्या है भीमराव अंबेडकर। पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन क्या है पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है। प्रथम प्राइम मिनिस्टर, प्रथम पीएम कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। और ये जो थे पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक थे, ठीक है। आगे देखते हैं चौथा क्वेश्चन, रूस में क्रांति कब हुई थी? ऑप्शन के 1817, ऑप्शन ख 1917, ऑप्शन ग 1717, ऑप्शन घ 1927। रूस में क्रांति कब हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ख 1917। 1917 में रूस की क्रांति हुई थी। आगे देखते हैं पांचवा क्वेश्चन, नई दुनिया की खोज की थी, ठीक है, नई दुनिया की खोज किसने की? ऑप्शन क्या है वास्को डी गामा ने, ऑप्शन क्या है मैगलेन ने, ऑप्शन क्या है कैल्विन ने, ऑप्शन क्या है कोलंबस ने। नई दुनिया की खोज किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन घ, ठीक है, ऑप्शन घ इसका राइट आंसर है। कोलंबस ने नई दुनिया मतलब अमेरिका की खोज की थी, ठीक है, नई दुनिया अमेरिका को कहते थे पहले, तो कोलंबस ने इसकी खोज की थी चौदह सौ बयानवे ईस्वी में। आपको डेट भी ध्यान रखनी है, डेट एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। चौदह सौ बयानवे ईस्वी में कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी, नई दुनिया की खोज की थी, ठीक है। और जो आपका कभी-कभी आपको कन्फ्यूजन होता होगा कोलंबस में और वास्को डी गामा में, तो बास-, वास्को डी गामा ने चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, ठीक है, चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत को आने वाले समुद्री मार्ग की खोज की थी, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। वास्को डी गामा ने चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत को आने वाले समुद्री मार्ग की खोज की थी और कोलंबस ने चौदह सौ बयानवे ईस्वी में नई दुनिया मतलब अमेरिका की खोज की थी, ठीक है, मतलब भारत से छः साल पहले अमेरिका की खोज हो चुकी थी। और आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। कोलंबस जो था वो था स्पेन का, स्पेन, ठीक है, यूरोप की एक कंट्री है। और वास्को डी गामा जो था वो था पुर्तगाल का, पुर्तगाल, ठीक है, पुर्तगाल भी यूरोप की एक कंट्री है, ठीक है। वास्को डी गामा पुर्तगाल का था और कोलंबस स्पेन का था, ये ध्यान रखना है आपको। आगे देखिएगा छठा क्वेश्चन, राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ऑप्शन क्या है प्रधानमंत्री, ऑप्शन क्या है उपराष्ट्रपति, ऑप्शन क्या है राष्ट्रपति, ऑप्शन क्या है लोकसभा का स्पीकर। राज्यसभा का पदेन सभापति, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन क्या है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। उसके बाद देखिएगा यहाँ से आपका सातवां क्वेश्चन स्टार्ट है, अति लघुत्तरीय प्रश्न है। आपका पहला क्वेश्चन है, भारत में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है और उसके कार्यकाल की अवधि क्या है, ठीक है। तो भारत में राज्यपाल की नियुक्ति जो करता है वो करता है राष्ट्रपति और उसके कार्यकाल की अवधि है फाइव ईयर, पाँच साल, ठीक है। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो सीएम होता है, ठीक है, सीएम चीफ मिनिस्टर जिसे हम बोलते हैं मुख्यमंत्री, इसका जो है चुनाव होता है, ठीक है। मगर जो राज्यपाल होता है, गवर्नर होता है, उसको जो है राष्ट्रपति द्वारा डायरेक्ट नियुक्त किया जाता है, ठीक है। उसका कोई चुनाव नहीं होता, राज्यपाल का नियुक्त किया जाता है उसे बस। और राज्यपाल की जो टाइम पीरियड होता है, समय अवधि, वो होती है पाँच साल के लिए, ठीक है, ध्यान रखना आपको पाँच साल के लिए। सीएम की भी पाँच साल के लिए होती है कार्यकाल की अवधि, प्राइम मिनिस्टर की भी पाँच साल और राष्ट्रपति की भी पाँच साल, ठीक है। आगे देखिएगा, द्वितीय विश्व युद्ध के दो कारण लिखिएगा। तो जो सेकंड वर्ल्ड वॉर था उसके आपको दो रीजन बताने हैं। एक तो हो जाएगा सबसे इम्पोर्टेंट बरसाई की संधि, ठीक है, लिख देता हूँ यहाँ पे बरसाई की संधि। बरसाई की संधि सबसे महत्वपूर्ण कारणों में से एक था द्वितीय विश्व युद्ध का। बरसाई की संधि जो थी वो एक टाइप से जर्मनी पे दबाव बनाकर उससे मतलब हस्ताक्षर करवाए गए थे, उस पर दबाव बना के कि तुम जो है इतनी आदमी नहीं रखोगे, इतना टैक्स दोगे हमें। और जर्मनी को जो था कई छोटे छोटे भागों में बांट दिया गया था। तो इस टाइप से कुछ नियम बनाए थे इन्होंने, जिसे बोलते थे बरसाई की संधि। और एक रीजन हो जाएगा आपका यूरोप में तानाशाही का विकास, ठीक है। जो यूरोप था, पूरा महाद्वीप यूरोप, तो उसमें जो था तानाशाही का विकास होने लगा था, ठीक है। जब तानाशाही का विकास हुआ तो जर्मनी के अंदर हिटलर, ठीक है, जर्मनी के अंदर हिटलर था उस टाइम पे, तानाशाही के टाइम पे, और इटली के अंदर था मुसोलिनी, इटली के अंदर मुसोलिनी, आपको दोनों ध्यान रखने हैं। तो ये भी एक प्रमुख कारण था, जब तानाशाही का विकास हुआ वहाँ पे, तो ये भी सेकंड वर्ल्ड वॉर का एक इम्पोर्टेंट कारण था। और आगे देखिएगा नौवां क्वेश्चन, अमेरिका की खोज किसने और कब की थी? अमेरिका की खोज की थी कोलंबस ने चौदह सौ बयानवे ईस्वी में, ठीक है, मैंने बताया था आपको अभी। अमेरिका की खोज कोलंबस ने चौदह सौ बयानवे ईस्वी में, और अमेरिका को जो था उस टाइम पे नई दुनिया भी कहा जाता था, ठीक है। और कोलंबस जो था वो था स्पेन का, कोलंबस स्पेन का था, ध्यान रखना आपको ये। उसके बाद देखिएगा दसवां, द्वितीय विश्व युद्ध के किन्हीं तीन कारणों का उल्लेख कीजिएगा। तो एक तो हो जाएगा आपका बरसाई की संधि, बरसाई की संधि, और एक हो जाएगा यूरोप में तानाशाही का विकास, और एक हो जाएगा जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था तो उसके बाद में दुनिया के काफ़ी सा, काफ़ी सारे देशों ने मिलकर एक ग्रुप बनाया था जिसे बोलते थे हम लीग ऑफ नेशन, ठीक है। ये इसलिए ही बनाया गया था ताकि कोई भविष्य में कोई भी युद्ध ना हो, ठीक है। तो ये जो था युद्धों को रोकने में असफल रहा था लीग ऑफ नेशन, तो ये भी इसका इंपॉर्टेंट रीजन हो जाएगा। लीग ऑफ नेशन की असफलता ही, लीग ऑफ नेशन की असफलता भी द्वितीय विश्व युद्ध का एक कारण था, ठीक है। तीन रीजन हो जाएंगे आपके इस टाइप से, बरसाई की संधि, यूरोप में तानाशाही का विकास और लीग ऑफ नेशन की असफलता। ये आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है ये। उसके बाद देखिएगा आगे, इसके अथवा में एक क्वेश्चन और दिया हुआ है दसवें के। अगर आपको सेकंड वर्ल्ड वॉर वाला अगर आप ये कर सक, कर देते हैं तो आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और जो नीचे वाला क्वेश्चन है आपका ये है, औद्योगिक क्रांति के किन्हीं तीन कारणों का उल्लेख कीजिएगा। तो औद्योगिक क्रांति जो थी वो अट्ठारहवीं सदी में इंग्लैंड में शुरू हुई थी, और अगर हम इसके कारण देखें तो वो थे यूके को उसके उपनिवेशों से सस्ता माल मिलना मिल जाता था। जो यूके था, ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम, तो उसने जो था दुनिया के विभिन्न विभिन्न हिस्सों पे कब्जा कर लिया था। तो वहाँ से जो थे वो कच्चा माल ले आते थे और अपने यहाँ पे आके पक्का माल बनाते थे, उसे जो भी सूती कपड़ा लेकर आते थे और भी सामान।
और इसका रीजन हो जाएगा यूरोप के देशों में राष्ट्रीयता की भावना, ठीक है। और यूरोप के यूरोप के जो देश थे, इंग्लैंड था और भी देश थे, तो उनके पास जो थी धन की प्रचुरता थी, तो ये भी इसका एक रीजन हो जाएगा औद्योगिक क्रांति का। उसके बाद देखिएगा ग्यारहवा क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र के तीन प्रमुख अंगों के नाम लिखिए। तो यूएनओ के जो हैं टोटल जो है वो छः अंग हैं और तीन के नाम पूछ लिया यहाँ पे, तो हो जाएगा महासभा, सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ठीक है। महासभा जनरल असेंबली और सुरक्षा परिषद जो है इसे कहा जाता है दुनिया का पुलिसमैन, ये आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन आ चुका है ये भी। सुरक्षा परिषद को दुनिया का पुलिसमैन कहा जाता है, ठीक है। और एक अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, यूएनओ के तीन प्रमुख अंग हो जाएंगे ये। उसके बाद देखिएगा इसके अथवा में भारत की विदेश नीति की किन्हीं तीन विशेषताएं बताइएगा। तो इसमें हो जाएगा भारत किसी भी देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप का कट्टर विरोधी है, ठीक है। भारत ना ही तो किसी देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करता है, और अगर कोई भी देश किसी देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करता है तो भारत उसका हमेशा विरोधी है। और दूसरा है पंचशील के सिद्धांतों में आस्था, ठीक है। पंचशील के बारे में मैंने आपको बताया था। पंचशील पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? नेहरू थे, ठीक है। पंचशील के सिद्धांत में भारत आस्था रखता है। एक्चुअली पंचशील जो है वो एक टाइप से पांच स्पेशल रूल्स को बना के एक वो नो वो बनाए गए हैं नियम, जिसमें कुछ स्पेशल नियम हैं विदेश नीति से संबंधित, तो वो है ये, ठीक है। और तीसरा हो जाएगा रंग भेद नीति का विरोध, ठीक है। भारत जो है रंग भेद नीति का विरोध करता है। कुछ कंट्री हैं जहाँ पर काले गोरों में रंग देखा जाता है, मतलब भेद करा जाता है, तो भारत जो है इस चीज़ का भी विरोध करता है। और एक हो जाएगा विश्व शांति के लिए यूएनओ का हर संभव सहयोग। भारत चाहता है कि दुनिया में हर टाइम शांति रहे, तो इसके लिए भारत हर संभव प्रयास करता है। ये हो जाएंगे विदेश नीति की विशेषताएं। उसके बाद देखिएगा बारहवां क्वेश्चन, यहाँ से जो है आपके long answer type question start हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। छः को छः नंबर का क्वेश्चन आपका ये सुभाष चंद्र बोस के बारे में। उसके बाद में है चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में छः नंबर का अथवा में, ठीक है, कोई सा भी कर लीजिएगा आप। आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, तेरहवा, उन तीन परिस्थितियों को समझाइए जिसमें भारत के राष्ट्रपति अपनी आपातकालीन शक्तियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो तीन परिस्थिति कोई भी हो सकती हैं। एक तो हो जाएगा युद्ध के समय, युद्ध के समय राष्ट्रपति जो है देश के अंदर इमरजेंसी आपातकाल की घोषणा कर सकता है, और बाह्य आक्रमण के समय, इस टाइप से कई सारे रीजन हैं इसके, ठीक है। आगे देखिएगा, राष्ट्र संघ की स्थापना क्यों की गई थी, इसके प्रमुख उद्देश्यों का कारण उल्लेख कीजिए। तो राष्ट्र संघ की स्थापना जो थी वो second world second world war के बाद की गई थी, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में, संयुक्त राष्ट्र संघ 1945 में।
इसके जो उद्देश्य थे वो यही थे कि भविष्य में युद्ध का ना हो, मतलब भविष्य में आने वाले युद्धों को रोकना, इसका जो था वो कारण था इसका स्थापना करने का, इसका उद्देश्य यही था कि फ्यूचर में जो है युद्ध ना हो। मैं आगे देखिएगा, यहाँ पे मानचित्र संबंधी प्रश्न है आपके। वह नगर जहाँ इंदिरा गांधी की हत्या हुई दिल्ली, वह स्थान जहाँ स्वर्ण मंदिर है अमृतसर, वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा अहमदाबाद, वह स्थान जहाँ सूर्य मंदिर स्थित है कोणार्क, वह जनपद जहाँ चोरा चोरी कांड हुआ गोरखपुर, ठीक है। तो यहाँ पे आधा नंबर आपको मिलेगा स्थान का नाम लिखने का, और आधा नंबर आपको मिलेगा वहाँ पे कॉलेज में जाकर पेपर देते टाइम पे आपको एक मैप मिलेगा, वहाँ पे आपको दर्शाने का भी आधा नंबर मिलेगा, ठीक है। इस टाइप से आपका एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा यहाँ पे। और जो सेकंड वाला ये है, तो ये जो है दृष्टिबाधित छात्रों के लिए हैं जिनकी नज़र कमज़ोर है, तो उन्हें जो है मानचित्र में नहीं दर्शाना है, केवल जगह का नाम लिख देना है, ठीक है। सेम क्वेश्चन है ये भी, तो आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपका खंड क्या स्टार्ट होता है। भारत में सबसे बड़ा डेल्टा है महानदी का डेल्टा, सुंदरबन का डेल्टा, कृष्णा नदी का डेल्टा, कावेरी नदी का डेल्टा। भारत का सबसे बड़ा डेल्टा, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन है सुंदरबन का डेल्टा, जो कि पश्चिम बंगाल में पड़ता है, ठीक है। और ये जो है गंगा प्लस ब्रह्मपुत्र, ठीक है, ध्यान रखना आपको, गंगा प्लस ब्रह्मपुत्र नदी से मिलकर बनता है सुंदरबन का डेल्टा। आगे देखिएगा सोलह क्वेश्चन, चाय की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? पर्वतीय मिट्टी, लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी। तो आप लोग बताइएगा इसका राइट आंसर क्या है। चाय की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन है लेटेराइट मिट्टी, ठीक है। आगे देखिएगा सत्रहवां क्वेश्चन, उत्तर भारत का उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, अमृतसर। उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन क्या है नई दिल्ली। आगे देखिएगा अठारहवां क्वेश्चन, वस्तु विनिमय प्रणाली किसे कहते हैं? प्रत्यक्ष विनिमय, अप्रत्यक्ष विनिमय, मौद्रिक विनिमय, क्रय विक्रय। वस्तु विनिमय प्रणाली, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन है क्रय विक्रय। आगे देखिएगा उन्नीसवां क्वेश्चन, भारत में योजना आयोग की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ उनचास। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन गया उन्नीस सौ पचास। आगे देखिएगा बीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन आधारभूत उद्योग है? कागज उद्योग, चीनी उद्योग, लौह इस्पात उद्योग, एल्यूमिनियम उद्योग। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन क्या है लौह इस्पात उद्योग, ठीक है। ऑप्शन क्या है लौह इस्पात उद्योग इसका राइट आंसर है।
यहाँ पे देखिएगा बीसवा क्वेश्चन, भारत में वर्षा की दो विशेषताएं बताइएगा। तो वर्षा की विशेषताएं हो जाएंगी, एक तो वर्षा जो है कम टाइम पे पड़ती है, ठीक है, पंद्रह जून से स्टार्ट हो जाती है वर्षा लगभग में, और सितंबर तक लास्ट हो जाती है, लगभग तीन महीने, जुलाई अगस्त और पंद्रह जून वो हो गए, तीन महीने लगभग वर्षा पड़ती है। वर्षा का कम, वर्षा का कम समय होना। और भारत में जो वर्षा होती है वो होती है मानसूनी वर्षा, ठीक है, ये भी आपको इसका एक विशेषता है। भारत में जो वर्षा होती है वो होती है मानसूनी वर्षा, और वर्षा का कम समय होना ये भी एक विशेषता है भारत की वर्षा का। उसके बाद देखिएगा बाईसवां, उत्तर प्रदेश में तेल शोधनशाला कहाँ स्थित है, उसके महत्व पर प्रकाश डालिए। तो उत्तर प्रदेश में तेल शोधन शाला जो है वो है मथुरा में। उसके बाद देखिएगा तेईसवां क्वेश्चन, हरित क्रांति क्या है, उसके लाभों का उल्लेख कीजिएगा, हरित क्रांति के बारे में, ठीक है। तो हरित क्रांति जो थी वो भारत की नई कृषि नीति थी, जिसे उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ में लागू किया गया था, ठीक है। हरित क्रांति भारत की नई कृषि नीति थी जिसे उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ के बीच में लागू किया गया था। इसके तहत पंजाब के अंदर अधिक उपज देने वाले बीजों को बोया गया था, जिससे कृषि में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि दर्ज हुई थी, जिसे हरित क्रांति कहा गया था, ठीक है। पंजाब के अंदर अधिक उपज देने वाले बीजों को बोया गया था, जिसके, जिससे कृषि में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी हुई थी, तो इसे जो है हरित क्रांति कहते हैं। उसके बाद में इसे पूरे भारत में लागू कर दिया गया। आगे देखिएगा चौबीसवां क्वेश्चन, मृदा संरक्षण के बारे में और विकासशील देशों की तीन विशेषताएं। तो विकासशील देश वो होते हैं जो आर्थिक रूप से पिछड़े देश हैं, जैसे भारत, पाकिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका। चीन तो वैसे अभी काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुका है, मगर फ़िलहाल वो भी विकासशील देशों की गिनती में आता है, आता है, ठीक है। विकासशील देश वो होते हैं जो विकास की ओर अग्रसर हैं, ठीक है, मतलब विकास कर रहे हैं वही विकासशील देश हैं, और जो विकास कर चुके हैं, पूरी तरीके से डेवलप हो चुके हैं, तो वो कहलाते हैं विकसित देश, जैसे America, Canada, Germany, France, Japan. और यहाँ पे देखिएगा भारतीय जलवायु को प्रभावित करने वाली छह कारक, प्रत्यक्ष घर के बारे में, भारतीय वनों के बारे में, तो बस आप लोग देख लीजिएगा इन्हें, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपका पेपर का लास्ट है, ठीक है। भारत की राजधानी नई दिल्ली, नेपा नगर एमपी में है, कागज़ उद्योग के लिए फेमस है ये। और भाखड़ा बांध जो है वो सतलज नदी पर है पंजाब में। जयपुर तो राजधानी, जयपुर जो है वो राजस्थान की राजधानी है। तेल शोधक कारखाने का नाम तो मुझे पता नहीं है इसका क्या नाम है इसका। तो गाइज़ बस इतना ही था वीडियो में। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको आगे किस टाइप की वीडियो चाहिए।